नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आदित्य कुवर एस्टो साइंस चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों हमारा चैनल मासिक और साप्ताहिक राशिफल के साथ ही पालमिस्ट्री और निमरिलोजी के विशेव में भी आपको बताता है अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे साथ ही बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिएगा ताकि कोई भी नई वीडियो आप तक जल्द ही पहुँच जाए दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आर्थिक इस्तर मेश राशी के लिए उनके जीवन में किस तरह का रहता है कैसी रहती है उनकी आए किस तरह के उनके खर्चे रहते है और अपने जीवन में वो कितना बचट कर लेते हैं इन सारी विशेव पर आज हम इस वीडियो में बा करें तो इस राशी में पैसे कमाने की शमता सबसे आगे रहती है क्योंकि इन में उड़ बहुत ज्यादा होती है हाड-working होते हैं, अपने जीवन में ये goal-oriented रहते हैं, कहने का तातपरिया यही है, इनको पता रहता है कि अगर इनको कुछ जीवन में बनना है तो इन्हें hard work, मेहनत करना अती आवशक है जिसके कारण इनकी आर्थिक इस्तिती बहुत ही अच्छी रहती है मेश राशी materialistic होती है मतलब जो भी उभुभोग के सामान है उनमें ये बहुत ज़्यादा interested होते है इनको हमेशा पता रहता है कि अगर मुझे जीवन का अनन्द लेना है तो मुझे पैसे कमाने है तो पैसे कमाने के लिए जो भी qualities होने चाहिए वो सारे qualities मेश राशी में होते हैं तो मेश राशी पैसे कमाने के मामलों में कभी भी पीछे नहीं रहते हैं ये अपने जीवन में किसी भी प्रकार का काम कर सकते हैं इस मामले में ये बहुत ही वर्सटाइल रहते हैं मेश राशी में बहुत ही ज़्यादा उर्जा होती है सिर्फ यही माइने रखता है कि वो उर्जा सही डायरेक्शन में होना चाहिए इनकी उर्जा अगर सही तरके से channeled हो जाए तो ये अपने जीवन में बहुत ही जादा earning कर सकते हैं ये खुद के बलबुते पर आगे बढ़ने वाली राशी होती है मतलब अगर इन्हें पैसे की आवसकता है तो ये किसी से मांगेंगे नहीं ये ही सोचेंगे कि ये पैसे में खुद से earn कर लो और इनसे आप कितना भी hard work करवा लो ये हमेशा तयार रहते हैं ये पूरे जीजान लगा के पैसे कमाएंगे जितना चाहिए उतना कमाएंगे क्योंकि इनका उर्जा का स्थर बहुत ही high होता है और continuous effort देने की शमता इनमें बहुत ही अच्छी होती है तो आर्थिक डिस्टी से मेश राशी कभी भी पीछे नहीं रहती है और अगर इनको जीवन में challenge दिया जाए तो ये बहुत ही अच्छी तरह accept करते हैं ये अपने carrier में बहुत ही जादा आगे बरते हैं तो मेश राशी को पैसे कमाने के related कोई भी problem नहीं आते हैं मेश राशी के लिए अगर हम खर्चों की बात करें क्यूंकि ये action oriented होते हैं बाद में सोचते हैं तो ये spending के मामले में भी ऐसे ही रहते हैं अगर कोई भी वस्तू इन्ने पसंद आये वो बाहरी चमक को देखकर ये खरीद लेते हैं उसके बारे में पहले नहीं सोचते हैं कि ये शीज इनके लिए उप्योगी होगी की नहीं मतलब ये राशी कभी भी ये नहीं सोचते हैं कि मैं जो खरीद रहा हूँ ये चीज मुझे आगे के समय में उप्योग में आने वाली है या नहीं अगर इनको लगा कि ये वस्तु मुझे पसंद है, मुझे खरीदनी है तो ये उस वस्तु के पीछे कितना भी पैसे खर्च कर सकते हैं तो ये बात इनको प्रोब्लेम में लाता है खर्चो को लेकर यही एक इन में खामी है खर्चो को लेकर मतलब लॉंग रन एफेक्ट के लिए ये नहीं सोचते हैं इनको वरतमान में जो भी चीजे जर्वत होती है वो खरीद लेते हैं मतलब ये नहीं सोचते हैं कि भविश्य में मुझे ये चीज उपयोग में आएगी की नहीं तो ऐसे करते करते इनके खर्चे बढ़ जाते हैं खर्चे करने की जो आदत होती है वो भी मेश राशी में सबसे ज़्यादा दिखाई देती है मेश राशी के अगर हम बचत की बात करें क्योंकि इनके खर्चे बढ़े वे रहते हैं तो ये अपने जीवन में बचत ज़्यादा नहीं कर पाते हैं मेश राशी ज़्यादा तर ये सोचते हैं कि अगर मेरे खर्चे नहीं कम कर पा रहा हो हों बचत नहीं कर पा रहा हूं तो हम इंकम चादा कर लें लेकिन आर्थिक डिस्टी कॉंट से ये बात सही नहीं रहेगी क्योंकि अगर आप इंकम कर रहे हो तो उसमें एक लिमिटेशन आ जाएगी तो उस लिमिटेशन के अनुसार आपको अपने जीवन में बचत करना आवशक है तो अगर मेश राशी इन बातों पर अपने खर्चों की जो बात है उन पर ध्यान दे तो ये अपने जीवन में एक अच्छा बचत कर लेंगे और इनकी आर्थिक इस् आपको ऐसा अपने जीवन में लग सकता है कि आपकी इनकम बहुत ही अच्छी हो रही है लेकिन अगर आप सेविंग की जिस्टी से देखें तो आप बिल्कुल भी बचत नहीं कर पा रहे हैं तो अगर हम आर्थिक जिस्टी को देखें तो सेविंग बहुत ज़्यादा माइ मेश राशी के लिए यही सला है कि ऐसा नहीं सोचना कि यह चीजे मुझे इस समय में पसंद है तो मैं यह वस्तु ले लूँ और यह किसी को भी मदद करने के लिए आगे पीछे नहीं सोचते हैं तो इन बातों पर ध्यान देना आपके लिए अति आवशक है आर्थिक दिस् सकती है और आप पैसो के रिलेटेट बहुत ही confident और मजबूत फील करेंगे मेश राशी में earning के qualities जैसे कि मैंने पहले बताए वो बहुत ही अच्छे होते हैं पस यह अगर अपने spending को ध्यान दे तो इनकी आर्थिक स्थिति सबसे ज़्यादा अच्छी रहती है तो दोस्तों यह था मेश राशी के लिए उनका आर्थिक स्थर उनके जीवन में किस तरह का रेता है कौन सी सालधानी उन्हें बरतनी चाहिए अगर आपको यह दीवी जानकारी अच्छी लगी तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर करें साथ ही comment box में जैश्री राम अवश्य लिखे धन् झाल